नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका आपके अपने YouTube channel पर। दोस्तों बात करने वाले हैं INDIABULLS HOUSING FINANCE के बारे में। दोस्तों जैसे कि आप जानते हैं कि लगातार जो है इंडिया बुल्स के स्टॉक्स में आपको गिरावट देखने को मिल रही है। एक सौ पचास रुपये अस्सी पैसे के आसपास क्लोजिंग दिखाई दे रही है। अगर लो की बात करने की कोशिश करें तो एक सौ उनचास रुपये सत्तर पैसे का लो बनता हुआ नजर आया। अगर हाई की बात करें तो थोड़ा सा उछाल स्टॉक्स के अंदर आपको दिन के मूवमेंट में देखने को मिला, लगभग एक सौ पचपन रुपये तक ये पहुँच गया था। उसके बाद से लगातार जो है इसके अंदर गिरावट हम लोगों को देखने को मिली है। बाकी अभी बात करें तो निफ्टी पॉजिटिव दिखाई दे रहा है, फाइनेंशियल सेक्टर पॉजिटिव है। बात करें अगर बैंकिंग सेक्टर की तो वो भी पॉजिटिव है, बट इस स्टॉक्स के अंदर जो है आपको लगातार गिरावट देखने को मिल रही है। कहीं ऐसा तो नहीं है कि ये स्टॉक जो है नीचे जाने वाला है। दोस्तों बात करने वाले हैं इसके सपोर्ट और रेसिस्टेंस के बारे में कि क्या टारगेट जो है अभी हाल फिलहाल में जो है इंडिया बुल्स के अंदर जो है बन सकते हैं। जिस तरीके का मूवमेंट हुआ है फिलहाल में तो यही लग रहा है कि अगर पाँच दिनों के बारे में अगर कैलकुलेशन करने की कोशिश करें तो एक नेगेटिव ट्रेड, ट्रेड जो है इंडिया बुल्स के अंदर हम लोगों को दिखाई दे रहा है। ऊपर के लेवल से एक सौ पचपन रुपये के आसपास तक जाता है और लगातार जो है इसके अंदर गिरावट आपको देखने को मिलती है। फिर ऐसा क्या हो रहा है कि लगातार जो है इंडिया बुल्स का स्टॉक्स जो है अगर बात करें पिछले एक महीने के दौरान तो फिलहाल में जो है एक लेवल के आसपास जो है ये जाकर रुक गया है, एक सौ पचास रुपये के आसपास जाकर रुकता हुआ प्रतीत हो रहा है। तो कहीं ना कहीं मुझे ऐसा लगता है कि INDIABULLS HOUSING FINANCE एक बार नीचे की तरफ जो है ट्रेंड बनाता हुआ नजर आ रहा है, क्योंकि दोस्तों अगर ये INDIABULLS HOUSING FINANCE का स्टॉक जो है अगर ऊपर जाएगा तो फिर जो है INDIABULLS HOUSING FINANCE में गिरावट देखने को मिल सकती है। अब ये गिरावट कहाँ से होगी और बढ़त इसके अंदर कहाँ से देखने को मिलेगी, तो दोनों लेवल्स के बारे में चर्चा करने वाले हैं। फिलहाल तो अगर एक महीने की अगर चाल देखने की कोशिश करेंगे तो एक ही लेवल के आसपास आपको लगातार दिखाई दे रहा है। दोस्तों वैसे तो अगर इंडिया बुल्स जो है एक ही लेवल के आसपास लगातार जो है आपको कार्य करता हुआ दिखाई दे तो समझ जाना चाहिए कि इंडिया बुल्स के अंदर जो है आपको ऊपर के संकेत फिलहाल में जो है देखे जाने चाहिए। बट दोस्तों कहीं ना कहीं कुछ ना कुछ छिपा होता है। जिस तरीके से फिलहाल में एक सौ पचास रुपये पर जाकर जो है इसकी सुई अटकी हुई से आपको दिखाई दे रही है, कहीं ना कहीं मुझे ऐसा लगता है कि ऊपर के लेवल के लगभग एक सौ अस्सी रुपये की कहीं जाने की तैयारी तो नहीं कर रहा है। कहीं ऐसा तो नहीं है कि वापस ये एक सौ तीस रुपये के नीचे जो है लगभग जाने की तैयारी कर रहा हो। तो दोस्तों कुछ भी हो सकता है इंडिया बुल्स के अंदर। फिलहाल में अगर बात करें, एक न्यूज़ आई थी, उस न्यूज़ के अंदर जो है क्या निकल के आया डिस्कस करने वाले हैं। उसमें बताया गया था कि जितने भी बैंकिंग सेक्टर हैं उनके अंदर अभी जो है फ़िलहाल में जो है बात करें तो पैसा डाला जा रहा है, लगातार जो है पैसा डाला जा रहा है और जितने भी फाइनेंशियल सेक्टर्स हैं उनको भी मजबूत किया जा रहा है। मजबूत इसलिए किया जा रहा है क्योंकि कोरोना का टाइम ख़त्म हो चुका है। फिलहाल में जितने भी हमारे फाइनेंशियल सेक्टर्स हैं उनको अगर मजबूत करेंगे, लिक्विडिटी आएगी पैसे की, तो कहीं ना कहीं जो है जो आम लोग हैं वो फाइनेंस उठाएंगे, फाइनेंस उठाएंगे तो फिर उन्हें जो है इंटरेस्ट मिलेगा और अगर इंटरेस्ट मिलेगा कंपनियों को तो फिर उन्हें कंपनी को बेनिफिट होगा। तो कहीं ना कहीं जो है ये चीज़ भी आप जो है ऑब्जर्व कर सकते हैं। फिलहाल में क्या है कि एक सौ पचास रुपये के आसपास क्लोजिंग दिखाना भी एक जो है मायने रखता है स्टॉक्स के अंदर, और हल्की चाल जो है दिन के मूवमेंट में आपको लगातार बनती हुई नज़र आ रही है। बात करते हैं दोस्तों ईयर टिल डेट के अंदर लगातार जो है स्टॉक्स के अंदर गिरावट देखने को मिली। तो दोस्तों आप ये जो लेवल है आप इस चीज़ को जो है यहाँ पे कंपैरिजन करने की कोशिश कीजिएगा। लगभग इस तरीके की चाल जो है पहले भी बन के आ चुकी है कि एक ही लेवल के आसपास अटकना कहीं ना कहीं जो है स्टॉक्स के अंदर एक ऊपर की चाल देखने को मिली थी। लगभग दो सौ चालीस रुपये तक ये स्टॉक्स गया था। क्या फिर ये स्टॉक्स है वापस दो सौ रुपये के आसपास जाने वाला है, दो सौ रुपये क्रॉस करने वाला है, या फिर एक बार ये स्टॉक्स जो है नीचे जाने वाला है लगभग एक सौ तीस रुपये के आसपास।
तो दोस्तों सबसे पहली बात तो हम ये करने वाले हैं कि अगर कोई चीज़ जो है अगर ऊपर जाने वाली है, कहीं ना कहीं जो है थोड़ा सा जितने भी हमारे रिटेल इन्वेस्टर्स हैं उनको पैनिक में लाकर जो है स्टॉक्स को नीचे ले जाया जा सकता है। कहीं ना कहीं ऐसा हो सकता है कि अगर एक सौ तीस रुपये के आसपास या एक सौ बीस रुपये के आसपास तक जाए और फिर जो है वापस इस स्टॉक्स को जो है वापस यहीं पे ले जाकर खड़ा कर दिया जाए या फिर जो है इससे भी ऊपर ले जाए, क्योंकि जो रिटेल इन्वेस्टर्स है वह यहाँ इस लेवल पर दोबारा जब जाएगा तो वहाँ जाकर वे माल उठाने की कोशिश नहीं करेंगे, क्योंकि उन्हें फिर लगेगा कि ये स्टॉक्स तो नीचे एक बार एक सौ बीस रुपये तक चला गया था और अब ऐसा हो सकता है कि ये स्टॉक्स है वापस नीचे गिर जाए। तो कहीं ना कहीं जो है ये चाल जो है आप समझने की कोशिश कीजिएगा। फिलहाल मैं जिस तरीके का मूवमेंट इंडिया बुल्स के अंदर आपको लगातार देखने को मिल रहा है, तो मेरा तो मानना यही है कि अभी फ़िलहाल में अगर बात करें लगभग इस नेक्स्ट मंथ की या फिर अभी इस जो इस सप्ताह जो वीकली एक्सपायरी जो होगी उससे पहले पहले जो है मानना यही जा सकता है, जिस तरीके से बैंकों के अंदर लगातार मूवमेंट हो रहा है तो कहीं ना कहीं जो है इसे एक सौ नब्बे रुपये तक के प्राइस टारगेट के आसपास तक तो जो है ले जाना चाहिए, पर उससे पहले ये जो है एक बार नीचे की तरफ जो है सांस लेता हुआ नजर आ रहा है। तो दोस्तों बात करते हैं टेक्निकल इंडिकेटर्स के बारे में, किस तरीके का संकेत जो है इंडिया बुल्स के अंदर लगातार दिखाई दे रहा है। पहले बात करेंगे मूविंग एवरेज की, फिर टेक्निकल इंडिकेटर्स की, फिर एमएससीडी क्रॉसओवर की, और फिर उसके बाद में इसके पिवट पॉइंट जो है लेवल्स हैं उसके बाद में जो है रेसिस्टेंस कौन-कौन से बन रहे हैं और सपोर्ट लेवल जो है कौन-कौन से बनते हुए नजर आ रहे हैं। सबसे पहले बात करते हैं दोस्तों इसके मूविंग एवरेज की। लगभग फाइव डेज़ का मूविंग एवरेज कैलकुलेट होकर आ रहा है लगभग 151 के आसपास, टेन डेज़ का निकल के आ रहा है लगभग 151.24, ट्वेंटी डेज़ का निकल के आ रहा है लगभग एक सौ बावन और फिफ्टी डेज़ का निकल के आ रहा है लगभग एक सौ सतहत्तर पॉइंट चौबीस। और अगर बात करें हंड्रेड डेज़ का मूविंग एवरेज निकल के आ रहा है लगभग वन नाइन्टी से ऊपर, टू हंड्रेड डेज़ डीएमए जो है निकल के आ रहा है लगभग एक सौ पचानवे के आसपास। तो दोस्तों ये चीज़ समझने वाली बात है। अभी फ़िलहाल में अगर फाइव डेज़ के मूविंग एवरेज को आप कैलकुलेट करेंगे तो बियरिश सिग्नल जो है इसके अंदर कैलकुलेट होकर आ रहा है। अगर टेन डेज़ के मूविंग एवरेज के बारे में बात करें वो भी बियरिश बियरिश ही आ रहा है। ट्वेंटी डेज़ इवन जितने भी सारे हमारे मूविंग एवरेज हैं फिलहाल में भी बियरिश ही दिखाई दे रहा है। लगातार जो है फिलहाल में कोई संकेत ऐसा नहीं दिखाई दे रहा जिस जिसकी वजह से ये कहा जा सके फिलहाल में कोई संकेत जो है ऊपर की तरफ मिलने वाला है। बात करें दोस्तों टेक्निकल इंडिकेटर्स के बारे में तो आरएसआई जो है फिलहाल में अगर उसकी बात करें तो वो भी जो है उसमें भी गिरावट देखने को मिली थी, उसमें भी संकेत जो है आपको बियरिश दिखाई दे, दे रहा है। और एमएससीडी की बात करें तो उसके अंदर भी जो है नेगेटिव ही शो कर रहा है। तो फिलहाल में जो है टेक्निकल इंडिकेटर्स जो हैं वो लगातार जो है नेगेटिव ही शो कर रहे हैं। अगर बात करें दोस्तों एमएसीडी क्रॉसओवर की तो उसके अंदर भी जो है संकेत अभी फ़िलहाल में नेगेटिव ही बन के आ रहे हैं। अब बात करते हैं दोस्तों के कौन-कौन से इसके पिवट पॉइंट के लेवल्स हो सकते हैं, कौन-कौन से लेवल पे जाने के बाद में ये एक बार ऊपर जा सकता है या फिर नीचे जा सकता है। अगर बात करें हम इसके रेसिस्टेंस लेवल की, सबसे पहले बात कर लेते हैं ऊपर की, तो अगर ये एक सौ तिरपन रुपये का लेवल जो है अगर सस्टेन करता है क्रॉस करने के बाद में और अगर वहाँ पे क्लोजिंग दिखाने की कोशिश करता है तो फिर ऊपर के टारगेट और भी अंदर इसके बनते हुए नजर आएंगे। दूसरा रेसिस्टेंस लेवल निकल के आ रहा है लगभग एक सौ सत्तावन के आसपास, तीसरा निकल के आ रहा है लगभग वन फिफ्टी नाइन के आसपास। इसी तरीके से अगर बात करें सपोर्ट लेवल की तो सपोर्ट लेवल निकल के आ रहे हैं लगभग पहला सपोर्ट लेवल है एक सौ छियालीस रुपये के आसपास, एक सौ छियालीस पॉइंट सिक्स टू।
दूसरा सपोर्ट लेवल निकल के आ रहा है लगभग 143.83 और अगर तीसरे सपोर्ट लेवल की बात करें तो लगभग 139.97 के आसपास निकल के आ रहा है। तो कहीं ना कहीं दोस्तों ये हो सकता है कि गिरावट जो है अगर नीचे जाए तो लगभग जो है, मेरा तो मानना यही है कि लगभग नीचे एक सौ रुपये तक ये फिलहाल में जो है जाता हुआ मुझे नज़र आ रहा है, जिस तरीके की क्लोजिंग जो है इसके अंदर देखने को मिल रही है। दोस्तों अब बात करते हैं मेजर फैक्ट के बारे में, जिस तरीके के फैक्ट जो है इंडिया बुल्स के अंदर लगातार आपको देखने को मिलते हैं। 2005 के अंदर जो है ये कंपनी प्रकाश में आई थी, उसके बाद से जो है लगातार उथल पुथल जो है स्टॉक्स के अंदर देखने को मिली। एक समय ऐसा था कि लगभग आठ सौ रुपये तक का लेवल भी स्टॉक्स के अंदर देखने को मिला और तब से लेकर अब तक जो अगर बात करने की कोशिश करें लगातार गिरावट देखने को मिल रही है। लगभग छः हज़ार नौ सौ तिरानवे करोड़ का मार्केट कैप है, एन बी एफ सी सेक्टर को बिलोंग करती है ये। अगर क्वार्टर ऑन क्वार्टर रिजल्ट की बात करें तो तीस छः दो हज़ार बीस के अंदर जो है रिजल्ट डिक्लेयर हुए थे। अगर पिछले ईयर तीस तीस छः दो हज़ार बीस की बात करें तो लगभग दो हज़ार पाँच सौ चौहत्तर करोड़ रुपए का जो है इसका टोटल सेल्स जो है दर्शाई गई है। लगभग बारह परसेंट से ज़्यादा की जो है गिरावट देखने को मिली थी। पिछले साल के अगर पिछले क्वार्टर की बात करने की कोशिश करें तो लगभग दो हज़ार नौ सौ पचास करोड़ रुपए की दिखाई गई थी। लगभग तैंतीस परसेंट डाउन है पिछले साल के मुकाबले। तो क्वार्टर ऑन क्वार्टर भी डाउन है सेल्स, अगर ईयर ऑन ईयर की बात करें तो भी सेल्स जो है डाउन दिखाई दे रही है। फिलहाल में अगर टोटल प्रॉफिट की बात करें तो लगभग दो सौ बहत्तर करोड़ रुपए का लास्ट क्वार्टर के अंदर जो है ये जो प्रॉफिट है ये दिखाया गया था। फिलहाल में बात करते हैं जिस तरीके के फिलहाल में फंडामेंटल्स निकल के आ रहे हैं, इससे तो यही अंदाज़ा लगाया जा सकता है कि हो सकता है कि इसके अंदर जो है एक बार आपको जो है सेल्स भी डाउन होती हुई दिखाई दे और ये स्टॉक्स जो है आपको एक बार ऊपर जाकर नीचे फिर दोबारा से जो है गिरता हुआ दिखाई दे। दोस्तों अगर ये जानकारी आपको अच्छी लगी हो तो वीडियो लाइक जरूर कीजिएगा, चैनल सब्सक्राइब करके रख लेना ताकि नई वीडियो के नोटिफिकेशंस सीधे आपके मोबाइल पर मिल सकें। Thank you so much for watching.